नमस्कार, शद्धे प्रधान मंत्री जी, मंज पर बैठे सभी मंत्री गण, उपस्तित देश के सभी राज्यों से आए, सिद्ध हस्त श्रम जीवी कारीगर, भाईयों और बहनों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है राष्ट परिवार के मुख्या, गरीबों के मसीहा, विश्व के सबसे लोग प्रियन नेता, परमादर्निया, शिलरेंगर मोदी जी, आपको जनन दिन की बहुत बहुत शुब कामना है हम सभी इश्वर से आपके स्वस्त और दिरगायु जीवन की मंगल कामना करते हैं एक सो चालिस करोड भारत वासियों के आपके प्रती बढ़ते विश्वास और आस्था से हम सभी को देश सेवा में तत पर रहने की प्रेणा मिलती है कटें वैश्विक परिस्थितियों में आपने अपने कुशल नित्रतों से देश के कोने कोने में जी ट्वेंटी कारेक्टमों का आयोजन किया जिसने सभी देशवासियों को जोड़ते हुए पीपल्स जी ट्वेंटी के रूप में एक नया खिर्तिमान स्थापित किया आज सुबह की अकबार में तो एक खबर में एक वरिष्ट अर्थ शास्त्री ने इसको मॉडिफाइट जी ट्वेंटी का दरजा दे दिया है जी ट्वेंटी की अधश्ता में आपने सर्वसमत्ती से न्यू डेली लीडर्स डेकलरेशन पारित किया जो आने वाले भविश्य को नई दिशा दिखाने के साथ ही वैश्विक दशा बदलने में महत्तुपूर्ण भूमिका निभाएगा इस एतिहासिक सफलता पर आपको हारदिक अभिनंदर और बदाई यह हमारा सवभाग्या है कि आज विश्व कर्मा जहनती के पावन अफसर पर विश्व कर्मा योजना का शुबारम और यश्व भूमी का लोकारपन आपके करकमलों से हो रहा है प्रदान मंत्री जी आपने देश में स्किल, स्पीड और स्केल की नई परिकल्पना की है आज का यह कारिकर्म इन तीनों का संगम है स्किल डिवेलपमेंट के लिए एक नया मंत्राले बनाकर आपने कौशल विकास को बल दिया आज की विश्व कर्मा योजना भी हमारे हुनर मंद भाई और बहनों को आत्म निर्भर बनाने में योगदान देने वाली है आपने अपने कर्मशील विक्तित्व से लगातार मार्ग दर्शन देते हुए सभी में विश्वास भरा जिसके कारण तीवर गती से ये कार्यपूर्ण होकर आज यश्व भूमी के विशाल सुरूप में उभर कर सामने खड़ा है आपने सितंबर 2008 को यश्व भूमी का शिलनयास किया था आज इसका लोकारपन देश में नया उत्सा जागरित कर रहा है यश्व भूमी का कार्यप दो फेज़ेज में होना है जिसका पहला फेज पूर्ण हो गया है और आगे चलकर ये दोख उने स्केल पर संपन होने वाला है ये सभी भारतियों के लिए गर्व की बात है कि यश्व भूमी में बना ये कन्वेंशन सेंटर ना सिर्फ भारत के बलकि विश्व के सबसे बड़े कन्वेंशन सेंटर में से एक है द्वारका में बना ये नवनिर्मित भवन पी-एम गती शक्ती और बहु आयामी विकास का एक उत्कृष्ट उधारन भी है इंटर्नेशनल अइरपोर्ट द्वारका एक्स्प्रेस वे बनने से यहां से मात्र पांच-साथ मिनिट में पहुचा जा सकता है एरो सिटी में कई सारे होटल्स हैं इस प्रांगन बे भी लगबग साड़े तीन हजार रूम के होटल्स बनने का प्रावधान है केनाट प्लेस यहां से मात्र बीस मिनिट में मेट्रो से पहुचा जा सकता है और आपने आज नई मेट्रो का जो विस्तार द्वारका के सेक्टर 25 तक किया इससे यशो भूमी तक मेट्रो पहुचकर उसका भी एक नया स्केल और कनेक्टिविटी होने से यह एक प्रकार से जो गती शक्ती की आपकी भावना है उसका एक जीता जागता प्रतीख आज आपने देश को समर्पित किया है उसका लोकारपन किया है गत नौ वर्षों में एक्जिबेशन्स हों, कॉन्फरेंसेज हों, कन्वेंशन्स हों उसके लिए जितने बड़े पैमाने पर नए सेंटर्स खुले हैं, वे आगे चलकर विश्वस्तरिय प्रदर्शन का केंडर बनेंगे भारत मंडपन भी इसका प्रत्यक्ष प्रमान है यश्व भूमी एक तरफ व्यापार और उद्योग को और दूसरी तरफ निर्यात और रोजगार को बढ़ावा देने में सहायक रहेगा यश्व भूमी की विशेष्टा यह है कि हमारे सूक्ष मलगू और मद्यम वर्क, MSME सेक्टर, हमारे किसान, यहां उपस्तित सभी विश्व कर्मा भाई भाई भेन इन सभी के लिए नए अफसरों के दर्वाजे खोलकर उन्हें भी बड़े स्थर का उनका स्केल, उनका साइज और बड़ा करने में देश और दुनिया की सेवा करने में अपना एक महतुपूर्ण योगदान देगा मान्या प्रदान मंत्री जी आपने अमरित काल में विक्सित भारत बनाने की नीव रखी हैं चाहे मजबूत अर्थवस्ता बनारा हो, इंफ्रास्ट्रक्चर, आधारबुत, सुविदाओं का विकास हो, गरीबों का कल्यान हो, डिजिटाइजेशन हो, या भ्रष्टाचार म भारत बनाने का ध्रड निश्चे हो, केवल देश नहीं, बलकि पूरा विश्व, आपके वर्षों की तपस्या और समावेशी विकास के संकल्प का साक्षी बन रही है, कानूनों को सरल बनाकर, समान्य लोगों के जीवन को आसान बनाना, इस ओफ लिविंग बनाना, स्टार अतपस को सुविदा देना, व्यापार निर्यात बढ़ाना, रोजगार के काम के नए अफसर उत्पन करना, जन विश्वास पैदा करना, इन सब के फलसुरूप देश अब रुकने वाला नहीं है, आपका आज इस शुब अफसर पर विश्व कर्मा दिवस पर, आपके जनम दिन पर, मैं कोटी कोटी धन्यवाद करना चाहता हूँ, आपने हमारे विश्व कर्मा भाईयों और भेहनों के संगर्श और कठोर परिश्रम को पहचाना, और कुशल कारीगरों के सम्मान एवं कल्यान के लिए, विश्व कर्मा योजना का शुबारम, जिससे हमारे भाई भेहन शशक और स्वाव लंबी बन सकें, उसका आज आपके कर्कमनों द्वारा शुबारम होना, हम सब के लिए बहुत बड़ी सोभाग्या की बात है, समेव जैते की भावना को साकार करने वाले विश्व कर्मा भाईयों और भेहनों को मेरी हार्दिक शुबेच्चा और बधाई, प्रदान मंत्री जी, मैं आपके मार्ग दर्शन के लिए पुना अभार व्यक करता हूँ, भारत के विकास के प्रती, आपकी प्रतिबत्ता, हमारे लिए प्रेना दायक है, अनुकर्णिया है, बहुत बहुत धन्यवाद, आई आई टी, जी, नीट एस्पिरेंट्स के सपने को पंक देने आ गया है, कम्प्लीट सॉल्यूशन इस्ट्यूट, यहां है स्मार्ट क्लास रूप, वन तुवन डाउट क्लेरिंग सेसम, आस्क दैस्पर्ट, वीडियो सॉल्यूशन और भे बहुत कुछ, मतलब हम करेंगे आपको गाइड, बनेंगे आपके मेंचोर, पांटेशन क्लासे फ्रॉम क्लास 6 ओन्वार्स, पर यह ब्राइट फुचर, विजिए, अप्लेट सॉल्यूशन श्यूशन श्यूशन झाल